हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल गुरुमंत इंस्टीट्यूट पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ट्वेल्थ क्लास मैथमेटिक्स की और मैथ में हमारे बात करेंगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट समाकलन के प्रश्न की, ठीक है। जैसे कि आठ अंक वाले जो प्रश्न हैं समाकलन से मोस्टली जो लास्ट की जो यूनिट होती है, यानी कि लास्ट का जो क्वेश्चन होता है आपका पेपर में, question number nine, question number eight, right. तो इनमें आपके समाकलन के आठ आठ अंक के प्रश्न आते हैं, राइट। तो आज की इस वीडियो में हम समाकलन के अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो आठ अंक वाले हैं वो आपको दूँगा मैं, राइट। तो कितने प्रश्न दिए जा रहे हैं आपको, मात्र पाँच प्रश्न दूँगा, राइट। तो ये जो पाँच प्रश्न है आपने कर लिए, तो ये समझ लीजिए ये पाँच प्रश्न आपके बाहरी आपका पंद्रह से बीस क्वेश्चन के बराबर होंगे और इन्हीं में से सौ प्रतिशत आपका बोर्ड परीक्षा में एक या एक या दो प्रश्न जरूर मिलेंगे, डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। एक आता है तो आपके आठ नंबर डेफिनेटली क्लियर हो गए, और यदि दो आ जाते हैं तो आपके कितने हो जाएँगे, सोलह नंबर क्लियर हो जाएँगे, ठीक है। अब देखिएगा, आपको थोड़ा सा और मैं आप बता दूं ये क्वेश्चन किस तरीके से थोड़ा कंफ्यूज करने वाले हैं। जैसे कि आपका एक प्रश्न दे रखा है ये वाला, देखो मैं आपको बता दूं, एक प्रश्न वन प्लस अंडर रूट में टेन एक्स और इसका समाकलन करना है। एक तो प्रश्न ये दे रखा है और एक प्रश्न ये दे रखा है अंडर रूट कॉस एक्स और यहाँ पर दे रखा है sine x plus under root cos x into d x. ये ये दो प्रश्न दे रखे हैं। तो आप, आप कहोगे सर ये तो दोनों अलग अलग प्रश्न है, और मैं कहूँगा कि सर नहीं, ये दोनों एक ही प्रश्न है, ये और ये दोनों एक ही प्रश्न है, और आपको ये दो दिखाई दे रहे होंगे। तो इसी तरीके से बहुत सारे प्रश्न बना दिए बना दिए जाते हैं, तो उनमें घबराने वाली कोई बात नहीं होती है। देखिएगा आप इसको ही इसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, राइट। तो ये जो इस तरीके का जो सवाल आया था ये 2017 में आया था, और ये वाला जो सवाल है ये वाला 2019 में आया था। तो बच्चे कह रहे थे, मैंने उनको बताया था ऑफलाइन जब पढ़ा रहा था मैं कि ये सवाल आपका एक ही है, तो बच्चे कह रहे थे सर नहीं ये तो अलग-अलग सवाल हैं। तो ये अलग-अलग नहीं बल्कि एक ही सवाल है, उसको घुमा के दूसरे रूप में परिवर्तित करके दिया है, राइट। कैसे देखिएगा, जैसे कि आपको देखिए, अरे मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। देखिएगा क्या लिखा था मैंने, कॉस एक्स, नीचे लिखा था यहाँ पे साइन एक्स प्लस ये लिखा था कॉस एक्स, इसी तरीके से इस यहाँ पर हाँ कॉस एक्स ये, ठीक है, यही था बिल्कुल सेम टू सेम। चलिए तो अब मैं आपको मैं समझाता हूं कि ये सवाल इस तरह से कैसे बना। देखिए ये आपका दे रखा है यहाँ पे one upon one plus under root में टेन एक्स, ठीक है। अब आपको पता है, क्या पता है कि ये जो टेन है टूट जाता है, किसमें टूट जाता है, टेन टूट जाता है साइन बट्टे कॉस में, तोड़ दिया टेन को हमने तोड़ दिया साइन बट्टे कॉस में, आप सभी लोग जानते हो। अब ये आपका ये ये देखिएगा समाकलन वन अपॉन वन प्लस, अब इसको अलग अलग कर दीजिए, ये मैंने कर दिया अंडर रूट साइन एक्स यहाँ पे लिख दिया, अंडर रूट कॉस एक्स मैंने यहाँ पे लिख दिया इंटू डी एक्स। नीचे का आप एलसीएम ले लीजिए, नीचे का क्या ले लिया हमने, अंडर रूट कॉस एक्स मैंने एलसीएम ले लिया, तो अंडर रूट कॉस एक्स इधर आ जाएगा, क्या आ गया under root cos x plus under root ये आ जाएगा साइन एक्स, ये डी एक्स जो का त्यों है। अब जो नीचे वाली संख्या होती है वो ऊपर चली जाती है, तो क्या आ जाएगा अंडर रूट कॉस एक्स, ये आ गया अंडर रूट, यहाँ पे क्या है कॉस एक्स और ये है under root sine x into d x. ये देखो और ये देखो, दोनों सेम सेम है। अभी भी आपके दिमाग में कंफ्यूजन हो रही होगी क्या सर इसमें साइन एक्स नहीं है, ये साइन एक्स है, पीछे देखिए, तो इसको तो आप प्लस में तो आप कुछ भी लिख सकते हो आगे पीछे, कोई दिक्कत नहीं। जो बच्चे नहीं समझ पाए हैं वो वीडियो को पीछे करके देख लेना और बिल्कुल भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए भाई चार प्लस दो लिख रहा है या दो प्लस चार कह दीजिए, बात तो दोनों की एक ही है। Under root sine x plus under root cos x बोल दीजिए या कॉस एक्स को पहले लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ये और ये दोनों बराबर हैं, ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, तो ओवरऑल बात की जाए तो इसी तरीके से क्वेश्चन कंफ्यूजन वाले होते हैं, तो इन सभी को मैंने एक ही पार्ट में रखा है। अब आप क्वेश्चन देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये जो मैं क्वेश्चन दे रहा हूं इनको आप कर लेना, सॉल्व करके देखना, और सॉल्व मैं भी करा दूंगा आपको, ठीक है। मैं दो या तीन वीडियो में इनका मैं सॉल्यूशन आपको आज से प्रोवाइड करने लगूंगा, तो शाम तक आपका सॉल्यूशन प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको डेफिनेटली कर लेने हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा important, very very most important questions हैं, इनको कीजिएगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन कौन से हैं उनको देखते हैं। ये लिख रहे हैं समाकलन के आठ अंक वाले वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से हैं, इन्हीं में से आठ अंक का प्रश्न आएगा, इन्हीं को कर लेना। बस मात्र पांच प्रश्न दे रहा हूं आपको, ये कर लेना तो आपका जो एक प्रश्न जो आठ नंबर का है तो एक तो इसमें से डेफिनेटली आएगा, एक आता है आपका आव्यूह सारणिक में से तो वो आ जाएगा। तो कुल मिला के आठ आठ नंबर के दो तीन प्रश्न आते हैं, वो कर लिए आपने तो मतलब तीस से चालीस अंक क्लियर हो जाएंगे, राइट। तो आठ अंक का तो इसमें से सौ परसेंट आएगा। देखो कितनी बार आ चुका है ये प्रश्न, ये देखिएगा। ये जो प्रश्न है 2007 में आया है, सात नौ दस ग्यारह बारह चौदह सोलह सत्रह, ठीक है, बीस यानी इक्कीस में आपका पेपर हुआ नहीं, और एन सी ई आर टी की एक्सरसाइज में भी दे रखा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये 2019 में भी आया था, राइट। तो अब देखिए ये वाला जो प्रश्न है ये इस तरीके से आया, इस तरीके से भी आ सकता है या इस तरीके से भी आ सकता है, तो ये तीनों रूप में आ सकता है, तो घबराने वाली बात नहीं है आपको, ठीक है, घबराना नहीं है बिल्कुल भी, राइट। तो ये देख लीजिए, देखो यहाँ पर सत्रह तक तो यहाँ पे आया है, दो हज़ार सत्रह उन्नीस बीस में इस तरीके से आया है, तो ये सौ परसेंट आएगा अब की बार, ठीक है। सात सेट बनते हैं यूपी बोर्ड में, तो कहीं ना कहीं ये देखने को जरूर मिलेगा। ओके, अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न कौन सा है? अगला प्रश्न ये देखिए दूसरा, ये ये प्रश्न इस तरीके से भी आता है, इस तरीके से भी आता है, इस तरह से भी आता है, इस तरह से भी आता है, इस तरह से भी आता है। 2010 से लेके अब तक लगातार आ रहा है, इसलिए इसको जरूर कर लेना। ये प्रश्न देखिए, ये एक ही प्रश्न है, इतनी तरह से घूम घूम के आ रहा है इस तरह से, यानी इनका जब सॉल्यूशन करोगे तो एक जैसा ही रहता है सॉल्यूशन। इसका यदि सॉल्यूशन करोगे तो उसी रास्ते में ये इस तरीके का बन जाता है, फिर उसके बाद में फिर और तरीके से सॉल्यूशन करना होता है। तो ये सभी एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, इसलिए इनको कर लेना। ये घूम घूम के इस तरीके से आता है, एक ही मेथड पर आधारित है, हालांकि अलग अलग सवाल हैं लेकिन एक ही मेथड पर आधारित है, इसलिए इनको ये कर लेना, ठीक है। सभी को अलग अलग तरीके से सॉल्व करना, पहले इसको करना फिर इसको करना, तो आप देखोगे कि इसी से ये सॉल्व हो रहा है, इसी से ये सॉल्व, सारे एक जैसे ही हैं सवाल, ठीक है, एक ही सवाल है ये घुमा घुमा का आता है, ठीक है। चलिए एक ये वाला तीसरा प्रश्न देखिए, पांच ही प्रश्न है ये, घुमा घुमा के देखिए। ये इस तरीके से एक बार इस तरीके से आया था, एक बार इस तरीके से आया था, तो तीन तरह से दे रखा है। ये 2007 से लेकर अब तक लगातार आ रहा है, समझ रहे हो ना बातों को। देखिए लॉग वन प्लस एक्स बट्टे वन प्लस एक्स स्क्वायर, देखो इसका भी रिजल्ट इतना ही है, इसका भी रिजल्ट इतना ही है, इसका भी रिजल्ट इतना ही है, लेकिन ये संख्या अलग अलग तरीके से दे रखी है, तो ये एक ही चीज़ है। जब मैं सॉल्यूशन कराऊंगा तब आपको समझ में आ जाएगा, राइट। तो ठीक है, समझ रहे हो ना बातों को, तो ये चीज़ है। अगला देखिए चौथा प्रश्न, ये देखिए, ये प्रश्न बहुत ही पॉपुलर प्रश्न है ये, और ये पांचवा प्रश्न देखो इस तरीके से भी आ जाता है, कभी-कभी इस तरीके से आ जाता है। तो ये प्रश्न आपको कहीं ना कहीं देखने को पेपर में 100% मिलेंगे, इनमें से कोई ना कोई दो आ जाए तो 16 नंबर हो जाएंगे, नहीं तो 8 नंबर, तो ये 100% 8 नंबर आपके क्लियर हो गए इसी से, ठीक है। ऐसे ही 8 नंबर की दूसरी वीडियो बनाता हूँ जिसमें सारणिक के आपको मिल जाएंगे, ठीक है, प्रश्न ये आठ आठ नंबर के, फिर पाँच पाँच नंबर के कि मैं आपको दे दूंगा एक वीडियो, तो इसी तरीके से उन्हीं सवालों को कर लेना, स्मार्ट स्टडी करनी है आपको, राइट। चलिए ठीक, समझ में आई ना बात, तो उस तरीके से आपको पढ़ना है, तो वही चीज़ आपको कारगर रहेगी, ठीक है। चलिए, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना।